हरे कृष्णा। श्रीमद् भागवतम चतुर्थ स्कंद इक्कीसवें अध्याय से हम लोग पाठ कर रहे हैं। पृथु महाराज अपने राज्य में लौट चुके हैं और प्रजा की उन्नति के लिए पृथु महाराज अब एक यज्ञ करने वाले हैं। श्लोक संख्या तेरह से आगे पाठ करेंगे। एकदा सिद्ध महासत्र दीक्षा तत्र दिवोकसाम समाजो ब्रह्मा ऋषीणां च राजऋषीणां च सत्तमा। वंदना माता जी।
कृष्णा। एक बार राजा पृथु ने एक महान यज्ञ संपन्न करने का व्रत लिया, जिसमें ऋषि, ब्राह्मण, स्वर्गलोक के देवता तथा बड़े बड़े राज राजऋषि एकत्रित हुए। हरे कृष्णा।
तो ये गृहस्थों का धर्म है कि यज्ञ इत्यादि नियमित रूप से करते रहना चाहिए। पृथु महाराज अपने धर्म को पालन करते हुए फिर एक महान यज्ञ कर रहे हैं। इस यज्ञ का उद्देश्य कोई शतक्रतु करना नहीं है, ये केवल प्रजा के कल्याण के लिए बड़ा एक यज्ञ का आयोजन किए। ऋषि, ब्राह्मण, देवता इत्यादि सब एकत्र हुए हैं। नीतू माता जी।
हरे कृष्णा प्रभु जी। तात्पर्य इस श्लोक में सबसे महत्वपूर्ण बात यह कही गई है कि यद्यपि राजा पृथु का वासस्थान भारत में गंगा तथा यमुना नदियों के मध्य में था, किंतु उनके उस महान यज्ञ में देवताओं ने भी भाग लिया, जो यह बताता है कि पहले देवतागण इस लोक में आया करते थे। इसी प्रकार अर्जुन, युधिष्ठिर तथा अन्य अनेक महापुरुष उच्च लोकों की यात्रा किया करते थे। इस प्रकार उपयुक्त विमानों तथा अंतरिक्ष यानों द्वारा लोक लोकांतर से साक्षात साक्षात था। हरे कृष्णा प्रभु जी।
इस प्रकार सुविधा थी यातायात की कि देवता इत्यादि पृथ्वीलोक पे भी आते हैं और पृथ्वीलोक से जैसे पांडवों का उल्लेख है वो भी स्वर्ग इत्यादि जा सकते थे। तस्मिन् अर्हतसु सर्वेषु सुअर्चितेषु यथार्थः उत्थितः सदसो मध्ये तारणम उड्डुराट इव। गौरीशंकर प्रभु।
उस उस महान सभा में महाराज पृथु ने सर्वप्रथम समस्त सम्मानीय अतिथियों की उनके पदों के अनुसार यथा योग्य पूजा की। फिर ये उस सभा के मध्य में खड़े हो गए। सब प्रतीत हुआ मानो तारों के बीच पूर्ण चंद्रमा का उदय हुआ हो।
तो यथा उचित सम्मान देना अनिवार्य है। कई बार अति सम्मान भी निंदा होती है, अति प्रशंसा भी निंदा होती है। यथा उचित जिसको जितना सम्मान देना चाहिए उस तरह सम्मान पृथु महाराज सभी अतिथियों को दिए। तात्पर्य रेखा माता जी।
शोभा माता जी।
तात्पर्य वैदिक पद्धति के अनुसार महाराज पृथु ने उस यज्ञ स्थल पर महापुरुषों के स्वागत की जो व्यवस्था की थी वह अत्यंत महत्वपूर्ण है। अतिथि स्वागत की पहली विधि उनका पाद प्रक्षालन है और वैदिक साहित्य से ज्ञात होता है कि जब महाराज युधिष्ठिर ने राजसूय यज्ञ किया तो श्री कृष्ण ने अतिथियों के पाद प्रक्षालन का कार्यभार संभाला था। इसी तरह महाराज पृथु ने भी देवताओं, ऋषियों, ब्राह्मणों तथा महाराजाओं के समुचित स्वागत की व्यवस्था की थी।
ये पाद प्रक्षालन बहुत महत्वपूर्ण अंग है वैदिक सभ्यता में स्वागत करने का। एक तो जो अतिथि आए हैं, पाद प्रक्षालन करने से ये जल की ऊर्जा है कि जल जब पैरों को धोता है तो व्यक्ति एकदम रिफ्रेश हो जाता है, एकदम उनकी थकान उतर जाती है। और जो चरण धोने वाले हैं उनको भी कृपा प्राप्त होती है, साधुजन महाजनों की चरण की धूल उनको प्राप्त होती है। तो दोनों के लिए लाभप्रद है, इसलिए पाद प्रक्षालन ये बहुत महत्वपूर्ण अंग है। जब साधुगण घर में विशेषता आते हैं तो इस तरह पाद प्रक्षालन करना चाहिए। प्रांशु पीनायता भुजा गौरा कंच अरुणाक्षण सुनासह सुमुखा सौम्या पीनांसः सुद्विजस्मितः। गायत्री माता जी।
हरे कृष्ण प्रभु। राजा पृथु का शरीर अत्यंत ऊंचा और पुष्ट था और उनका रंग गोरा था। उनकी बाहें पूर्ण तथा चौड़ी और नेत्र उदीयमान सूर्य के समान चमकीले थे। उनकी नाक सीधी, मुख अत्यंत सुंदर तथा व्यक्तित्व गंभीर था। मुस्कान से युक्त उनके मुख में दांत सुंदर ढंग से लगे थे। हरे।
Mahārāja Pṛthu की सुंदरता का वर्णन हो रहा है। ये पूर्व सिंचित पुण्य कर्मों से व्यक्ति को उच्च कुल में जन्म, अच्छी शिक्षा, अच्छा सौंदर्य, बल इत्यादि प्राप्त होता है। तो यहाँ पर पृथु महाराज की सुंदरता का वर्णन है। जिस प्रकार से उनके चरित्र है, उनका रूप भी उसी प्रकार सुंदर है। तात्पर्य अर्चना माता जी।
ब्राह्मण, क्षत्रिय, वैश्य तथा शूद्र, इन चारों वर्णों में क्षत्रिय पुरुष तथा स्त्रियां सामान्यतः अत्यंत सुंदर होते हैं, जैसा कि अगले श्लोकों से प्रकट होगा। महाराज पृथु के शारीरिक अंग न केवल आकर्षक थे, वरन उनके शरीर में सभी शुभ लक्षण उपलब्ध थे।
कहा जाता है कि मुखमंडल मन का सूचक है। मनुष्य की मानसिक स्थिति उसके चेहरे की बनावट से प्रकट होती है। किसी व्यक्ति विशेष की शारीरिक बनावट उसके पूर्व कर्मों के अनुसार होती है, चाहे मानव समाज हो, चाहे पशु या देवताओं का समाज हो। विभिन्न प्रकार के शरीरों में देहांतर का यह प्रमाण है।
तो इस तरह बोलते हैं face is the index of mind. जैसे मन में विचार है उस तरह मन मुख पर हाव भाव प्रकट होते हैं। इसलिए साधु गण जो हैं, भक्तगण जो हैं, उनके मुख पर अलग ही आभा तेज होता है, क्योंकि उनके चित्त में कृष्ण को वो धारण किए हुए हैं। व्यूढ़ वृक्ष बृहत् श्रोणी बलि वल्गो दलोदरा आवृतनाभियोजस्वी कांचना उरु उग्रपात। विनोद प्रभु।
महाराज Mahārāja Pṛthu की छाती चौड़ी थी, उनकी कमर अत्यंत स्थूल तथा उनका उदर बल पड़े हुए होने के कारण बट वृक्ष की पत्तियों की रचना के समान लग रहा था। उनकी नाभि भंवर जैसी तथा गहरी, उनकी जांघें सुनहरे रंग की तथा उनके पंजे उभरे हुए थे। हरे कृष्ण।
सूक्ष्म वक्र स्निग्ध मूर्ध्वज कम्बुकंधरा महाधने दुकुलोक्षये परिध्याय उपवीय च। अक्रूर प्रभु।
दंडवत प्रणाम प्रभु जी। उनके सिर के काले तथा चिकने बाल अत्यंत सुंदर तथा घुंघराले थे और शंख जैसी गर्दन शुभ रेखाओं से अलंकृत थी। वे अत्यंत मूल्यवान धोती पहने थे और शरीर के ऊपरी भाग में सुंदर सी चादर ओढ़े थे। हरे कृष्ण।
व्यंजिता शेष गात्र श्री नियमे न्यस्तभूषण कृष्णजिन्धरा श्रीमान कुशपाणि कृताचिता। सुनीता माता जी।
हरे कृष्ण। जब Mahārāja Pṛthu को यज्ञ संपन्न करने हेतु दीक्षित किया जा रहा था तब उन्हें अपने बहुमूल्य वस्त्र उतारने पड़े थे और जिनसे जिससे उनका प्राकृतिक शारीरिक सौंदर्य दृष्टिगोचर हो गए हो रहा था। उन्हें काला काला मृग चर्म पहने था तथा उंगली में कुश कुशवलय पेती पहने देखकर अच्छा लग रहा था, क्योंकि उनके उनसे उसे इससे उनके शरीर का प्राकृतिक सुंदरता बढ़ गई थी। ऐसा प्रतीत होता है कि यज्ञ के पूर्व Mahārāja Pṛthu समस्त विधि समस्त कृत्य संपन्न कर चुके थे।
तो इस प्रकार जब कोई महान अनुष्ठान करते हैं तो वो उस अनुष्ठान के पूरे होने तक व्रत लेते हैं। जिस प्रकार आ, राजसूय यज्ञ के पहले भगवान राम उनको इस प्रकार से व्रत लें, जमीन पे सोना इत्यादि। यहाँ पर ही पृथु महाराज यज्ञ संपन्न करने के यजमान है तो उनको कुछ व्रत पालन करना पड़ा है। जैसे राशि वेश को छोड़ करके मृगचर्म पहने हैं, उंगली में कुशा की बनी हुई आ, पैती पहनी हुए हैं। इस तरह सुंदर एक साधु वेश में पृथु महाराज और सुंदर दिख रहे थे। शिशिर स्निग्धता रक्षा समय समय शत समन्ततः उचिवानिदम उविशः सदा संहर्षयन् इव। ओजस्विनी माता जी।
सभा के सदस्यों को प्रोत्साहित करने तथा उनकी प्रसन्नता को बढ़ाने हेतु राजा पृथु ने ओस से नम आकाश के आकाश में तारों के समान नेत्रों से उन पर दृष्टि फेरी और फिर गंभीर वाणी में उनसे कहा।
चारुचित्रपदं संलक्षणं मृषं मृष्टं गूढम् अवि अविक्लवं सर्वेषाम् उपकारार्थं तदा अनुवदन इव। भूमिका माता जी।
Mahārāja Pṛthu की वाणी अत्यंत सुंदर, अलंकृत भाषा से युक्त, सुस्पष्ट तथा श्रुति मधुर थी। उनके शब्द अत्यंत गंभीर तथा अर्थवान थे। ऐसा प्रतीत हो रहा था मानो वे बोलने बोलते समय परम सत्य संबंधी अपनी निजी अनुभूति व्यक्त कर रहे हों, जिससे वहां पर उपस्थित सभी लोग लाभ उठा सके।
तो जब प्रजा इस तरह महान राजा के अधीनस्थ हैं, प्रजा को भी आका, आकांक्षा होती है कि वो उनसे सुने। पृथु महाराज उनकी भावना को समझे और पृथु महाराज बहुत मधुर वाणी में, स्निग्ध वाणी में उनको अभी प्रवचन देंगे। तो यहाँ पर कैसी वाणी होनी चाहिए उसके बारे में बताया गया है। वाणी चारु चित्र पदम सलक्षणम, एक तो सुंदर होनी चाहिए, भाषा सुंदर होनी चाहिए, चित्र पदम अलंकारिक होनी चाहिए, सुस्पष्ट भी होना चाहिए, स्पष्ट समझ में आनी चाहिए, श्रुति मधुर सुनने से मीठी लगनी चाहिए। लेकिन इसका मतलब ये नहीं है कि प्रजल्प करे, नहीं, अत्यंत गंभीर और अर्थवान भी होनी चाहिए, जो किसी का भला करे, उपकार अर्थम, लाभ पहुंचाने वाली, सबको लाभ पहुंचाने वाली इस तरह वाणी होनी चाहिए। तो यहाँ वाणी की विशेषता बताई पृथु महाराज कैसी वाणी में बोल रहे हैं। अनर्गल बोलने की जरूरत नहीं है, इससे अच्छा तो मौन रहो। अगर बोलना ही है तो अच्छे शब्द, भगवत कथा इत्यादि, ये उच्चारण हमारी वाणी से होना चाहिए। तात्पर्य सरिता माता जी।
हरे कृष्णा प्रभु धन्यवाद। महाराज पृथु की बाह्य शारीरिक बनावट अत्यंत सुंदर थी और उनकी वाणी भी सभी प्रकार के ओजस्वी थी। उनके शब्द आलंकारिक भाषा से युक्त होने से सुनने में मधुर, विनम्र तथा सुस्पष्ट और किसी प्रकार की शंका या दुविधा से रहित थे। हरे कृष्णा।
इस प्रकार अब महाराज पृथु बोलना शुरू कर रहे हैं। राजोवाच शृणोतु भद्रं वा साधवा ये इह आगता। तस्तो जिज्ञासुभिः धर्मम आवेद्यम स्वमनीषितम। अंकित प्रभु पढ़िए।
राजा पृथु ने कहा, हे सभासदों, आप सबका कल्याण हो। जितने भी महापुरुष इस सभा में उपस्थित हुए हैं, वे मेरी प्रार्थना को ध्यानपूर्वक सुने और जो भी व्यक्ति वास्तव में कुछ जानने का इच्छुक हो, वह भद्रजनों की इस सभा के समक्ष अपना निश्चय प्रस्तुत करे। हरे कृष्णा प्रभु जी।
इस प्रकार कल्याणप्रद बात राजा पृथु बोल रहे हैं और जिनको वास्तव में कुछ जानने की इच्छा है ध्यान पूर्वक सुनना चाहिए, और यदि कुछ में कुछ मन में संशय है तो वो भी पूछना चाहिए। पृथु महाराज सबके कल्याण के लिए अभी अपना प्रवचन शुरू कर रहे हैं। तात्पर्य रंगनी प्रिय माता जी।
प्रस्तुत श्लोक में साधवा समस्त महापुरुष शब्द अत्यंत महत्वपूर्ण है। जब कोई व्यक्ति अत्यंत महान एवं विख्यात होता है तो उनके दुर्जन उसके शत्रु बन जाते हैं, क्योंकि ईर्ष्या करना भौतिकवादियों का स्वभाव ही होता है। किसी भी सभा में कई प्रकार के लोग रहते हैं, अतः महाराज पृथु अत्यंत महान होने के कारण उनकी सभा में भी अनेक शत्रु उपस्थित रहे होंगे, भले ही वे अपने आप को व्यक्त ना कर सकें, किंतु महाराज पृथु को ऐसे लोगों की चिंता थी जो भद्र थे। अतः सर्वप्रथम उन्होंने समस्त भद्र पुरुषों को संबोधित किया। उन्होंने ईर्ष्यालु व्यक्तियों की परवाह नहीं की, फिर भी उन्होंने अपने आप को ऐसे राजा के रूप में प्रस्तुत नहीं किया जो सबको आदेश देता हो, क्योंकि वे ऋषियों तथा साधु पुरुषों की सभा के समक्ष अत्यंत विनीत भाव से अपने विचार प्रस्तुत करना चाह रहे थे। विश्व विश्व सम्राट होने के कारण वे उन्हें आज्ञा दे सकते थे, किंतु वे इतने विनीत तथा ईमानदार थे कि उन्होंने अपने पूर्ण निश्चय को स्पष्ट करने हेतु सर्व स्वीकृति के लिए प्रस्तुत किया। इस भौतिक जगत का प्रत्येक प्राणी भौतिक प्रकृति के गुणों से बद्ध होने के कारण चार दोषों से युक्त रहता है। यद्यपि महाराज पृथु इन सबसे ऊपर थे, तो भी उन्होंने एक सामान्य बद्ध जीव के समान अपने विचार वहां पर उपस्थित ऋषियों, मुनियों तथा महापुरुषों के समक्ष रखे। हरे कृष्ण।
तो हो सकता है आपके जीवन में बहुत तरह के लोग हों, कुछ लोग आपसे ईर्ष्या करते होंगे, कुछ लोग आपसे प्रेम करते होंगे। आपको उनके बारे में सोचते हुए आगे बढ़ना है जो आपसे प्रेम करते हैं। इसी तरह जो लोग प्रचार कर रहे हैं उनको भी ये सोचना चाहिए कि गंभीर भक्तों के लिए हमें मेहनत करना है।
कई बार हमारा प्रोग्राम होता है तो आयोजक इस तरह बोलते हैं कि प्रभु जी अभी भीड़ इकट्ठी नहीं हुई, थोड़ा रुक जाइए, है ना। तो हम लोग ये सोचते हैं कि नहीं, टाइम पे कार्यक्रम शुरू होना चाहिए। क्यों? क्योंकि जो गंभीर भक्त है, जो आकर के पहले से बैठा है, उसका लॉस नहीं होना चाहिए। जो लेट आ रहा है वो तो ठीक है, वो तो उसको कुछ ना कुछ मिल ही जाएगा, लेकिन जो गंभीर है उसका लॉस नहीं होना चाहिए। ये हमारे प्रचार का सिद्धांत होना चाहिए। जो भक्ति करना चाहता है उसकी मदद पहले होना चाहिए, जो नहीं करना चाहता ठीक है, उसको कुछ ना कुछ तो मिलेगा ही। उसी तरह पृथु महाराज बोल रहे हैं कि जो लोग वास्तव में जानना चाहते हैं, सुनना चाहते हैं, आप लोगों के लिए मैं बोल रहा हूं, ध्यान से सुनिए। पहले राजधर्म के विषय में बताएंगे, फिर वर्णाश्रम धर्म और फिर शुद्ध भक्ति। इस तरह उनका प्रवचन अभी हम सुनने वाले। अहम दंडधरो राजा प्रजानामेह योजिता रक्षिता वृत्तदः स्वेषु सेतेषु स्थापितः पृथक। प्रमोदानंद प्रभु जी,
हरे कृष्ण। राजा पृथु ने आगे कहा, भगवत कृपा से मैं इस लोक का राजा नियुक्त हुआ हूँ और मैं प्रजा के ऊपर शासन करने, उससे विपत्ति से बचाने तथा वैदिक आदेश से स्थापित सामाजिक व्यवस्था में प्रत्येक की स्थिति के अनुसार उसे आजीविका प्रदान करने के लिए ये राजदंड धारण कर रहा हूँ। हरे कृष्ण।
राजधर्म है क्या? राजधर्म प्रथम बात है, भगवान की कृपा से ही कोई राज्य ठीक प्रकार से कर सकता है। जो भगवत भक्त नहीं है वो राज भी ठीक से नहीं कर पाएंगे। उसके बाद उनका काम क्या क्या है? प्रजा का शासन करना, विपत्तियों से बचाना और वैदिक आदेशों की स्थापना समाज में करना। इसके अनुसार फिर यथा योग्य जो धर्माचरण के अनुसार जो जो आजीविका जिस जिसके वर्ण और आश्रम के अनुसार देनी चाहिए वो प्रदान करना। तो इस प्रकार एक महान आदर्श राजा के रूप से पृथु महाराज ने उदाहरण प्रस्तुत किया है। प्रभुपाद ने महाराज पृथु की ये जो शिक्षाएं हैं इसके ऊपर बड़े विस्तृत तात्पर्य दिए हैं, कृपया ध्यान से सुनिए। आरती माता जी।
तात्पर्य यह माना जाता है कि राजा की नियुक्ति पूर्ण पुरुषोत्तम भगवान द्वारा अपने ग्रह विशेष के हित की रक्षा के लिए की जाती है। प्रत्येक ग्रह में एक अधिष्ठाता व्यक्ति होता है। जिस प्रकार आजकल हम देखते हैं कि प्रत्येक देश का एक राष्ट्रपति होता है। यदि कोई राष्ट्रपति या राजा बनता है तो यह समझना चाहिए कि उसे यह सुअवसर ईश्वर प्रदत्त है। वैदिक पद्धति के अनुसार राजा को ईश्वर का प्रतिनिधि मानकर प्रजा द्वारा उस, उसका मानव रूपी ईश्वर के ही समान आदर किया जाता है। वास्तव में वैदिक आदेशों के अनुसार परमेश्वर समस्त जीवात्माओं का और विशेष रूप से मनुष्यों का पालन करता है, जिससे वे उच्चतम पद प्राप्त करें। निम्न योनियों में अनेक जन्म लेते रहने के बाद जब जीवात्मा को मनुष्य योनि प्राप्त होती है, विशेष रूप से सभ्य जीवन का, तो समाज को चार श्रेणियों में बांट दिया जाना चाहिए, जैसा कि श्री भगवान ने श्रीमद् भगवत गीता में कहा है, चातुर्वर्ण्यम मया सृष्टम। ये चार वर्ण ब्राह्मण, क्षत्रिय, वैश्य तथा शूद्र समाज के प्राकृतिक विभाग हैं। और जैसा कि महाराज पृथु ने घोषणा की कि प्रत्येक वर्ण के प्रत्येक व्यक्ति को जीविकोपार्जन का उपयुक्त साधन प्राप्त होना चाहिए। राजा या सरकार का कर्तव्य है कि वह देखे कि लोग वर्णाश्रम धर्म का पालन करें तथा अपने अपने व्यवसाय में लगे हों। आधुनिक समय में सरकारी या राजकीय संरक्षण प्राप्त न होने से सामाजिक व्यवस्था लगभग ढह गई है। किसी को भी ज्ञात नहीं कि कौन ब्राह्मण है, कौन क्षत्रिय है, कौन वैश्य है तथा कौन शूद्र है। और अप, लोग अपने आप को जन्म से ही किसी वर्ण विशेष से संबंधित बताते हैं। सरकार का कर्तव्य है कि वह वित्तीय परक कार्यों तथा भौतिक प्रकृति के गुणों के अनुसार वर्णाश्रम की व्यवस्था स्थापित करे, जिससे संपूर्ण संसार सुसंस्कृत हो सके। यदि चार यदि समाज चार सामाजिक वर्णों का पालन नहीं करती तो मानव समाज पशु समाज से बेहतर नहीं रह जाता, जिसमें न शांति है न संपन्नता रहती है, केवल अव्यवस्था तथा अशांति व्याप्त रहती है। आदर्श राजा के रूप में महाराज पृथु ने वैदिक सामाजिक व्यवस्था का दृढ़ता पूर्वक पालन किया। प्रजायते इति प्रजा। प्रजा शब्द का अर्थ है जो जन्म लेता है। अतः पृथु राजा ने अपने राज्य में जन्मे सभी जीवों प्रजानम को सुरक्षा प्रदान की। प्रजा का अर्थ न केवल मनुष्य वरन इसमें पशु, वृक्ष तथा अन्य सजीव प्राणी भी आते हैं। यह राजा का कर्तव्य है कि वह सभी को संरक्षण तथा भोजन प्रदान करे। आधुनिक समाज के मूर्ख तथा धूर्त जन सरकार के उत्तरदायित्व क्षेत्र को नहीं जानते। पशु भी उस भूमि की प्रजा है जिसमें उनका जन्म होता है और उन्हें भी श्री भगवान के सहारे जीने का अधिकार प्राप्त है। पशुओं की बड़े पैमाने पर हत्या से पशुओं की जनसंख्या में गड़बड़ी होने के कारण कसाई देश तथा सरकार का भविष्य संकट में पड़ जाएगा।
मुख्य बात है कि वर्णाश्रम के अनुसार यथा योग्य व्यवस्था स्थापित करना राजा का कर्म है। अभी जो भक्त हैं, ब्राह्मण हैं, ब्राह्मण का मेरा अर्थ जाति ब्राह्मण नहीं, जो वास्तव में गुणों से ब्राह्मण हैं, भगवत प्रचार कर रहे हैं, ऐसे भक्तों को यदि संरक्षण सरकार प्रदान नहीं करेगी, उनका पालन पोषण की व्यवस्था नहीं करेगी, तो उनको क्या करना पड़ेगा? उनको जॉब करना पड़ेगा। जॉब करेंगे तो प्रचार कार्य नहीं कर पाएंगे, समाज को शिक्षा नहीं दे पाएंगे, तो फिर क्षत्रिय स्वतंत्र हो जाएंगे। क्षत्रिय स्वतंत्र होंगे तो प्रजा का शोषण करेंगे, तो व्यापारी भी धन बचा करके लूट करके रखने की कोशिश करेंगे, तो वो भी अपने व्यापार में चीटिंग करेंगे। और शूद्र भी प्रयास करेंगे कैसे ज्यादा से ज्यादा मैं अपना भोग की व्यवस्था पहले से करके रखूं, क्योंकि राजा वगैरह कभी भी कुछ भी छुड़ा सकते हैं। पूरे समाज में अनैतिकता फैल जाएगी। इसलिए वर्णाश्रम व्यवस्था की जिम्मेदारी राजा की होती है। और इतना ही केवल मनुष्यों के लिए नहीं, प्रजायते शब्द का मतलब प्रभुपाद बता रहे हैं, जिसने जन्म लिया है आपके क्षेत्र में वो आपकी प्रजा है।
मतलब पेड़ पौधे जानवर इत्यादि सब प्रजा है और ये सबका संरक्षण करना राजा का कर्तव्य है, केवल मनुष्यों का नहीं। तस्य मे तदनुष्ठानात् याना हो ब्रह्मवादिना लोकास्यो काम संदोहा यस्य तुष्यति दिष्टदृक्। निखिल प्रभु,
हरे कृष्णा प्रभु जी। महाराज पृथु ने कहा, मेरा विचार है कि राजा के कर्तव्य पालन करने में से वैदिक ज्ञान के वेत्ताओं द्वारा वर्णित अभिष्ट उद्देश्य प्राप्त कर सकूँगा। यह गंतव्य निश्चय ही भगवान की प्रसन्नता से प्राप्त होता है, जो समस्त नियति का दृष्टा है। हरे कृष्णा।
भागवत की शुरुआत में हमने पढ़ा है समसिद्धिर हरितोषणा। जितना वर्णाश्रम व्यवस्था है सब कुछ का उद्देश्य है भगवान की प्रसन्नता होना। तो पृथु महाराज बोल रहे हैं अगर मैं वैदिक ज्ञान के वेत्ता मतलब साधुगण, ऋषिगण, ब्राह्मण, भक्त इत्यादियों के आश्रय में यदि राज्य करूँ तो मेरे सेवा से भगवान प्रसन्न होंगे। ये वर्णाश्रम का उद्देश्य है। आप कोई भी आश्रम में कोई भी वर्ण में हो, अगर आप ठीक प्रकार से भक्तों के निर्देशन में अपने आश्रम का कर्तव्य पालन करें तो हर आश्रम हर वर्ण सामर्थ्य है भगवान को प्रसन्न करने के लिए। तो इस प्रकार से पृथु महाराज वर्णाश्रम व्यवस्था का गुणगान कर रहे हैं। अमित प्रभु, तात्पर्य।
तात्पर्य, महाराज पृथु ने ब्रह्मवादी न वैदिक ज्ञान में दक्ष जनों द्वारा शब्द पर बल दिया है। ब्रह्मा वेदों का सूचक है, जिन्हें शब्द ब्रह्मा भी कहा जाता है। दिव्य ध्वनि सामान्य भाषा नहीं है, भले ही वह सामान्य भाषा द्वारा व्यक्त की गई प्रतीत होती है। वैदिक साहित्य के साक्ष्य को ही अंतिम प्रमाण मानना चाहिए। वैदिक साहित्य में पर्याप्त जानकारी है, विशेषतः राजा के कर्तव्य पालन के संबंध में प्रचुर जानकारी प्राप्त है। जो राजा अपने ग्रह के समस्त प्राणियों को सुरक्षा प्रदान कर, करते हुए अपने निर्धारित कर्तव्य निभाता है, वह स्वर्गलोक का भागी होता है। यह सब परमेश्वर की प्रसन्नता पर भी निर्भर है। इसका अर्थ यह नहीं है कि यदि कोई अपना कर्तव्य भली भांति निभाता है तो वह स्वतः स्वर्गलोक चला जाएगा। यह तो परमेश्वर के प्रसन्न होने पर निर्भर करता है। इससे निष्कर्ष यह निकलता है कि परमेश्वर को प्रसन्न कर लेने पर मनुष्य को अपने कार्यों का वांछित फल प्राप्त होता है। श्रीमद् भागवतम के प्रथम स्कंद के द्वितीय अध्याय में इसकी पुष्टि हुई है। अतः पुंभी द्विज श्रेष्ठ वर्णाश्रम विभागशः स्वनु स्वनुष्ठितस्य धर्मस्य संसिद्धि हरितोषणम। अपने नियत कार्यों को ठीक से संपन्न करना वही परमेश्वर की तुष्टि है। काम सं, संदोहा शब्द का अर्थ है वांछित फल की प्राप्ति। प्रत्येक प्राणी जीवन के चरम लक्ष्य को प्राप्त करना चाहता है, किंतु आधुनिक सभ्यता के महान वैज्ञानिक सोचते हैं कि मनुष्य जीवन की कोई योजना नहीं है। यह निपट मूर्खता अत्यंत घातक है और सभ्यता को अत्यंत खतरनाक बनाती है।
लोग प्रकृति के उन नियमों को नहीं जानते जो पूर्ण पुरुषोत्तम परमेश्वर के आदेश हैं। वे पक्के नास्तिक होने के कारण उनका ईश्वर के अस्तित्व तथा उनके आदेशों पर कोई विश्वास नहीं होता। अतः वे यह नहीं जानते कि प्रकृति किस प्रकार कार्य कर रही है। आम जनता जिसमें तथाकथित वैज्ञानिक तथा दार्शनिक भी सम्मिलित है, उनकी यह निरी मूर्खता जीवन को ऐसा भयावह बना देती है जिससे लोग यह नहीं जान पाते कि वे जीवन में उन्नति कर रहे हैं अथवा नहीं। श्रीमद् भागवतम के अनुसार केवल भौतिक अस्तित्व के गहनतम क्षेत्र की ओर ही अग्रसर हो रहे हैं। अदांत गोबे वर्षिताम तमिस्त्रम। अतः दार्शनिकों, वैज्ञानिकों तथा सामान्य जनों को जीवन के गंतव्य के विषय में सही ज्ञान प्रदान करने हेतु कृष्ण भावनामृत आंदोलन चलाया गया है। प्रत्येक व्यक्ति को इस आंदोलन से लाभ उठाना चाहिए और यह सीखना चाहिए कि जीवन का वास्तविक लक्ष्य क्या है। हरे कृष्ण प्रभु जी।
अभी जो स्थिति है, एक अंधा दूसरे अंधे को रास्ता दिखा रहा है, क्या होगा? सब गड्ढे में जाके गिरेंगे। जब चेतना शुद्ध नहीं है, दिशा निर्देशन देने वाला कोई नहीं है, तो कैसे समाज का कोई कल्याण कर सकता है? इसलिए प्रभुपाद को एक बार किसी ने पूछा था, प्रभुपाद यदि आपको प्रधानमंत्री बनाया जाए तो आप क्या करेंगे? प्रभुपाद बोले, मैं प्रधानमंत्री नहीं बनूँगा, मैं प्रधानमंत्री को प्रशिक्षण दूँगा। ये साधु का काम होता है, ये ब्राह्मण का काम होता है, दिशा निर्देशन दिखाना। या उद्धरेत करम राजा प्रजा धर्मेषु शिक्षयन् प्रजानं शमलं भुङ्क्ते भगम च स्वयं जाहति सः। मधु माता जी,
कोई राजा जो अपनी प्रजा को वर्ण तथा आश्रम के अनुसार अपने अपने कर्तव्यों को संपन्न करने की शिक्षा नहीं देता, लेकिन उनसे केवल कर और उपकर वसूल करता है, उसे प्रजा द्वारा किए गए अपवित्र कार्यों के लिए दंड भोगना पड़ता भोगना होता है। ऐसी अवनति के साथ ही राजा की अपनी संपदा भी जाती रहती है।
इस प्रकार जो कार्य उनको दिया गया है भगवान की कृपा से, उनका कार्य है कि समाज को पूर्ण रूप से वर्णाश्रम के अनुसार स्थित करे, उसमें प्रशिक्षण दे। अगर वो ना करते हुए केवल व्यक्ति कर वसूल कर रहा है और केवल इंद्रिय भोग में लगा हुआ है या प्रजा को भी इंद्रिय भोग में लगा रहा है, तो वो दंडनीय अपराध है, उनको उनके अपवित्र कार्यों के लिए राजा को भी भुगतना पड़ेगा। तो इस प्रकार से राजधर्म की शिक्षा वर्णाश्रम धर्म के अनुसार पृथु महाराज दे रहे हैं। राजीव प्रभु,
राजा, शासक या राष्ट्रपति को चाहिए कि अपना कर्तव्य निभाए, बिना केवल बिना केवल अपने पद पर बना ना रहे। उसे अपने राज्य के अंतर्गत लोगों को सिखाना चाहिए कि वर्ण तथा आश्रम धर्म का कैसे निर्वाह किया जाए। यदि राजा ऐसा ऐसे आदेश देने में ढिलाई बरतता है और मात्र कर लगाने में ही संतुष्ट रहता है तो जो इस संग्रहण कार्य में शरीक होते हैं, यथा सभी सरकारी कर्मचारी तथा राज्य का प्रमुख, उन्हें जनता के अपवित्र कार्यों, पाप कर्मों का भागी होना पड़ता है। प्रकृति के नियम अत्यंत सूक्ष्म है। उदाहरणार्थ, यदि कोई किसी पापमय स्थान पर भोजन करता है तो वहां पर घटित पाप के कर्मफल का भागी होता है कि गृहस्थ ब्राह्मण तथा वैष्णव उत्सव संपन्न के समय वैष्णव उसे पाप करा सकते हैं, किंतु कट्टर ब्राह्मणों तथा वैष्णवों को चाहिए कि वे सभी जगहों के आमंत्रण स्वीकार ना करें। हाँ, जिन भोजों में प्रसाद वितरित होता कोई बंद नहीं है। ऐसे अनेक सूक्ष्म नियम है को ज्ञान नहीं होता। भावनामृत आंदोलन विश्व भर के लोगों के लाभार्थ इस वैदिक ज्ञान का वैज्ञानिक विधि से प्रचार कर रहा है। हरे कृष्ण।
इस प्रकार जो भी कार्य हम करते हैं उसके पाप कर्म भी हमको फिर उठाने पड़ते हैं। प्रभुपाद एक उदाहरण दे रहे हैं, यथा तथा जहां भी भोजन के लिए बुलाया जा करके खाने लगे, ये पाप कर्म आपको ही भोगना पड़ेगा। अरे प्रभु जी बुफे लगा है, शादी में बुलाया है, क्या करें, खाना तो पड़ेगा ही, बस वो पाप खा रहे हैं हम डायरेक्ट। लेकिन अगर ऐसी व्यवस्था हो जहाँ प्रसाद है, कोई भक्त का आयोजन है, तो बेझिझक जा करके प्रसाद ले सकते हैं। तो ये सब ज्ञान समाज में होना चाहिए। वर्ण और आश्रम के अनुसार व्यक्ति जब अपना कार्य करेगा, भगवान को ही प्रसन्न कर पाएगा, स्वयं के जीवन में भी प्रसन्न रहेगा। तत्प्रजाभृत पिंडार्थम स्वर्थम एव अनसूयवः कुरुताधोक्षजा धिया तरहि में अनुग्रह कृता। मणि माता जी।
हरे कृष्ण प्रभु। पृथु महाराज ने आगे कहा, अतः प्रिय प्रियजनों, तुम्हें अपने राजा की मृत्यु के बाद उसके कल्याण के लिए वर्ण तथा आश्रम की अपनी अपनी स्थितियों के अनुसार अपने अपने कर्तव्यों का उचित ढंग से पालन करना चाहिए और उसके साथ ही अपने हृदयों में भगवान का निरंतर चिंतन करना चाहिए। ऐसा करने से तुम अपने हितों की रक्षा कर, कर सकोगे और अपने राजा की मृत्यु के उपरांत उसके कल्याण के लिए अनुग्रह प्रदान कर सकोगे। हरे कृष्ण।
पृथु महाराज मानो इस तरह बोल रहे हो कि आप लोग मुझसे बड़ा प्रेम करते हो, अगर आप मुझसे प्रेम करते हो तो मेरे कल्याण के लिए आप लोग अपने वर्णाश्रम स्थिति में अच्छे से स्थित हो, अपने जो निर्देश हैं उनका पालन करो और भगवान को सदैव स्मरण रखो। भगवान को अपने जीवन का केंद्र बना करके आप अपना जीवन जियोगे तो अपना हित भी करोगे और मेरा हित भी करोगे। लेकिन अगर आप पाप कृत्य करोगे तो अपना भी जीवन बिगाड़ोगे, मेरा भी जीवन बिगाड़ोगे। तो वास्तविकता में अगर मुझसे प्रेम करते हो तो भक्त बन जाओ, कृष्ण भक्ति को अनुसरण करो। तात्पर्य, जय माता जी।
तात्पर्य। इस श्लोक में अधोक्षज ध्येय शब्द अत्यंत महत्वपूर्ण है, जिनका अर्थ है कृष्ण भावनामृत। राजा तथा प्रजा दोनों को कृष्ण भावना भावित होना चाहिए, अन्यथा मृत्यु के बाद उन्हें निम्न योनियों में जाना पड़ेगा। उत्तरदायी सरकार को चाहिए कि सबके लाभ हेतु कृष्ण भावनामृत की शिक्षा दे। कृष्ण भावनामृत के बिना राज्य अथवा नागरिक कोई भी जिम्मेदार नहीं बन सक नहीं बन सकते। अतः Mahārāja Pṛthu ने नागरिकों से विशेष रूप से अनुरोध किया कि वे कृष्ण भावना भावित हों और उन्हें और वे उन्हें यह सिखाने हेतु अत्यधिक उत्सुक थे कि कृष्ण भावना कृष्ण भावना में कैसे बना जाए। कृष्ण भावनामृत का सार भगवत गीता में दिया हुआ है, यत करोषि यत अश्नासि यत जुहोषि ददासि यत यत पश्यसि कौन्तेय तत् कुरुष्व मत्परणम। तू जो भी कर्म करे, तू जो खाए, जो कुछ दान करे और जो भी तपस्या करे, वह सब कृष्ण भावनामृत में करे या पूर्ण पुरुषोत्तम भगवान को प्रसन्न करने हेतु करे। यदि सरकारी नौकरों समेत राज्य के सारे लोगों को आध्यात्मिक जीवन की विधि सिखला दी जाए तो यद्यपि प्रत्येक व्यक्ति प्रकृति के कठोर नियमों के द्वारा विभिन्न प्रकार से कड़ा से कड़ा दंड पा सकता है, किंतु वे इनसे प्रभावित नहीं होंगे।
तो भगवान को केंद्र करके अपने कर्म यदि करेंगे तो वो कर्म बांधेगा नहीं। तो महाराज बोल रहे हैं केवल भगवान केंद्र करके उनको स्मरण करके वर्णाश्रम धर्म का पालन करो, आप सब अपने जीवन की सिद्धि को प्राप्त करोगे। यूयं तत् अनुमोदध्वं पितृदेव ऋषया अमला कर्तुः शास्तुः अनुज्ञातुः तुल्यं यत् प्रेत्य तत्फलम। मंजू माता जी।
मैं समस्त शुद्ध अंतःकरण वाले देवताओं, पितरों तथा साधु पुरुषों से प्रार्थना करता हूँ कि वे मेरे प्रस्ताव का समर्थन करें, क्योंकि मृत्यु के पश्चात किसी भी कर्म का फल इसके कर्ता, आदेशकर्ता तथा सामर्थ्य के द्वारा समान रूप से भोग होता है।
तो वहां उपस्थित ऋषि मुनि देवता इत्यादि सबको प्रार्थना कर रहे हैं कि मैं जो ये निर्देश दे रहा हूं आप लोग पुष्टि कीजिए सही है कि गलत है। क्योंकि केवल जो व्यक्ति कर्म कर रहा है वही उसका भोक्ता नहीं होता है। वो कर्म करने वाला करता तो है ही, जिसने आदेश दिया वो भी उसका भोगेगा और जो समर्थन कर रहा है वो भी भोगेगा। जैसे उदाहरणार्थ लोग बोलते हैं हम हम मांस भक्षण करते हैं लेकिन हम थोड़ी मारते हैं, हम तो बाजार से खरीद के लेके आते हैं। नहीं, आपने जो बाजार से खरीदा है आपको पाप लगेगा, जिसने दिया है उसको पाप लगेगा, और जिस सरकार के अंदर ये काम हो रहा है उनके समर्थन से हो रहा है उनको भी पाप लगेगा। तो आदेश करता, समर्थक करता, सबको पाप लगेगा।
तो इस प्रकार से अगर वास्तव में समाज का उत्थान करना है तो सभी की कृष्ण भक्ति से एक दूसरे को फल मिलेगा, सबको मदद मिलेगी। इसलिए कृष्ण भक्ति का प्रचार होना चाहिए। कई बार लोग बोलते हैं कि नहीं प्रभु जी हम तो अपनी भक्ति करेंगे ना, दूसरों को अब करने दो जो कर रहे हैं। नहीं, जो भी व्यक्ति समाज में जी रहा है दूसरों के पाप का भागी वो भी बन रहा है। आप जो अन्न खाते हो वो अन्न भी जिस व्यक्ति के हाथ से उग रहा है उसकी चेतना उसमें आ रही है। आप जो भी वस्तुएं बाजार से खरीद के ला रहे हो, जो व्यक्ति से ले रहे हो, उसकी चेतना उसमें आती है। तो आप कहाँ तक बचोगे? आप रेलगाड़ी में जाओगे, वहां पाप पापी व्यक्तियों के बीच में बैठोगे, उनकी चेतना आपको प्रभावित करेगी। आप दुकान में जाओगे, उन लोगों से मिलोगे, उनकी चेतना आपको प्रभावित करेगी। तो कितना बचेगा व्यक्ति? अगर वास्तव में कृष्ण भक्ति का अनुसरण कर रहा है तो कृष्ण भक्ति का प्रचार बढ़ना चाहिए, जिससे ज्यादा से ज्यादा भक्तों के बीच में हम रहेंगे, हमारी आध्यात्मिक उन्नति होती रहेगी। राहुल प्रभु, तात्पर्य।
हरे कृष्ण। तात्पर्य, पृथु महाराज का शासन परिपूर्ण था क्योंकि यह वैदिक आदेशों के अनुसार चलाया जा रहा था। पृथु महाराज बता चुके हैं कि सरकार का मुख्य कर्तव्य यह देखना है कि सभी लोग अपना अपना कर्तव्य निभाए और कृष्ण भावनामृत के पद तक ऊपर उठे। सरकार को इस तरह चलाया जाए कि प्रत्येक व्यक्ति स्वतः कृष्ण भावना भावित हो सके। अतः राजा पृथु चाह रहे थे कि वे इसमें उनका संपूर्ण सहयोग दे, क्योंकि उनकी सहमति होने पर मृत्यु के पश्चात उन्हें भी राजा के समान लाभ मिलेगा। यदि कुशल राजा होने के कारण पृथु महाराज को स्वर्ग की प्राप्ति हो तो उनको सहयोग देने वाली प्रजा भी उनके साथ ऊपर उठ सकेगी। क्योंकि इस समय जो कृष्ण भावनामृत आंदोलन चलाया जा रहा है वह शुद्ध, परिपूर्ण तथा प्रामाणिक है और पृथु महाराज के चरण चिन्हों का अनुसरण कर रहा है। अतः जो भी इस आंदोलन में सहयोग देता है या इसके नियमों को स्वीकार करता है उसे वही फल मिलेगा जो कृष्ण भावनामृत का सक्रिय रूप से प्रचार करने वाले कार्यकर्ता।
तो ये जो नियम बता रहे हैं, ये नियम अच्छे कर्मों के लिए भी है। जो भगवत भक्ति करेगा, प्रचार करेगा, उसको तो अच्छा फल मिलेगा ही, जो समर्थन करेगा उनको भी फल मिलेगा। तो हो सकता है कई बार हम लोग बाह्य रूप से सेवा नहीं कर पाते हैं अपनी समस्याओं के कारण, जिस तरह पूर्व पूर्ण समर्पित भक्त करते हैं, लेकिन उनको अगर समर्थन कर दिया, सहयोग कर दिया, तो आपको भी फल मिलेगा। तो इस प्रकार से पृथु महाराज बड़ी विशेष शिक्षाएं दे रहे हैं। आगे शुद्ध भक्ति की शिक्षा भी देंगे, हम लोग कल पाठ करेंगे। किसी का कोई प्रश्न है तो पूछ सकते हैं। यस, परमेश्वरी माता जी।
हरे कृष्ण प्रभु जी, धन्यवाद प्रणाम। प्रभु जी मेरा एक्चुअली प्रश्न तो नहीं है। आ, ये वाला जो हम श्लोक पढ़ रहे थे ट्वेंटी फाइव नंबर कि आ, राजा पृथु कह रहे हैं अतः है प्रजागण तुम्हें अपने राजा की मृत्यु के बाद उसके कल्याण के लिए वर्ण तथा आश्रम की अपने अपनी स्थिति के अनुसार अपने अपने कर्तव्यों का पालन करना चाहिए और इस तरह से आगे हैं। तो मुझे रियलाइज हो रहा था कि ये जैसे श्लोक केवल एक प्रजा के लिए नहीं है, इनफैक्ट ये इंस्ट्रक्शंस जो सी हैं ये आ, एक गुरु भी दे रहे हैं जैसे शिष्य के लिए।
हम्म।
सो, मतलब इस चीज से मैं यही रियलाइज कर रही थी। तो is it okay?
Yes, actually गुरु का काम, प्रजा, राजा का काम और पिता का काम एक जैसा है। उन तीनों का उद्देश्य होता है उनके संरक्षण में जो है उनको कृष्ण भक्ति में आगे बढ़ाना। क्योंकि अभी पिता उस तरह काम नहीं करते हैं, राजा उस तरह नहीं है, तो हम केवल गुरु को देखते हैं। लेकिन वैदिक समाज में तीनों का काम ये होता था। जैसे हम प्रभुपाद के केस में देख सकते हैं, प्रभुपाद के पिता ने नींव से उन्हें कृष्ण भक्ति दी, बाद में जाके श्रील भक्ति सिद्धांत सरस्वती ने उसको और पोषित किया। इसलिए प्रभुपाद ने जो लीला पुरुषोत्तम भगवान कृष्ण किताब है अपने पिता को समर्पित की। तो इस तरह उनका उद्देश्य होता था आध्यात्मिक उन्नति। तो यहाँ जो पृथु महाराज निर्देश दे रहे हैं वो सही बात है, वास्तव में गुरु के निर्देश भी उसी तरह है। ठीक है,
Thank you Prabhu ji.
ठीक। प्रफुल्ल प्रभु,
हरे कृष्णा प्रभु, दंडवत प्रणाम। अ, प्रभु, अ, जैसे पृथु महाराज इसमें बता रहे हैं कि वर्णाश्रम जो व्यवस्था है इससे हम सारी चीजों को कैसे देश को बदला जा सकता है और ये कितनी, इसका कितना इम्पोर्टेंस है। और अभी हम लोग एक एग्जाम्पल के थ्रू भी देखते हैं कि हंगरी में जो एक जगह है जहाँ पर इस्कॉन ने इस लेवल तक काम किया है कि वहाँ के, वहाँ विदेशी लोग जो हैं वो, अ, ट्रैक्टर चलाना, ट्रैक्टर उन्होंने बंद करके गायों के थ्रू वो लोग, अ, खेती कर रहे हैं। फिर भी हम देखते हैं कि इस्कॉन में इतना प्रचार हो रहा है, इतने अच्छे से सेवा की जा रही है, सबको चेतना, सबकी जागृत करना चाह रहे हैं, फिर भी भारत में बहुत मुश्किल हो रहा है, इंडिया में बहुत मुश्किल ऐसा लगता है। तो प्रभु ये इसके लिए मतलब हम लोग इसमें कैसे भागीदार हो सकते हैं, हम लोग कैसे इसमें इसका पार्ट बन सकते हैं? जैसे अभी तो हम सुन रहे हैं, पर हम पार्टिसिपेट कैसे कर सकते हैं प्रभु? हरे कृष्णा।
देखिए, केवल हंगरी में ही नहीं, लगभग पचास से ज़्यादा इस तरह कृषि समुदाय पूरे विश्व में है, जहाँ भक्त लोग शुद्ध वर्णाश्रम कैसा होना चाहिए उसकी शिक्षा देते हैं। लेकिन हमें एक चीज़ समझनी होगी कि इस तरह जो व्यवस्थाएं होती हैं ये नीचे से ऊपर नहीं, ऊपर से नीचे आती हैं। मतलब आप छोटे-छोटे समुदाय की सृष्टि तो कर सकते हैं, लेकिन अगर पूरे समाज में इस तरह की स्थिति को जमाना है, उसके लिए क्या आवश्यक है? उसके लिए राजा का भक्त होना आवश्यक है। राजा जब तक भक्त नहीं होगा तब तक ये व्यवस्थाएं जमाना असंभव है।
हम लोग प्रचार कर रहे हैं, लेकिन प्रचार के माध्यम से इस तरह के समुदाय पूरे विश्व में और हंड्रेड परसेंट लोगों को कराना बड़ा कठिन है। लेकिन मानो राजा भक्त होगा तो राजा निर्देश निकालेगा कि नहीं, अभी वर्णाश्रम के हिसाब से हम चलेंगे, अभी गो हत्या नहीं होगी, अभी कृषि इस तरह होगा, अभी ब्राह्मण इस तरह होंगे, अभी इस तरह वैदिक शिक्षा दी जाएगी। ये राजा का काम है। इसीलिए प्रभुपाद बोलते थे कि जब भक्तों की संख्या में वृद्धि होगी तो हम लोग वैष्णव राजा बनाएंगे, और जब वैष्णव राजा बनेंगे तो इस तरह समुदायों की सृष्टि आसानी से हो जाएगी। इसी के साथ साथ हमको एक और चीज समझने की आवश्यकता है कि अभी इस्कॉन के प्रचार को पचास वर्ष हुए हैं। पचास वर्ष बहुत ही छोटी अवधि है जितना कार्य इस्कॉन ने पूरे विश्व में किया है उसके लिए। जैसे मानो इस्लाम को फैलने में कितने वर्ष लगे, या क्रिश्चियनिटी अभी जिस एरिया में है, जिस स्थिति में, उसको फैलने में कितने वर्ष लगे। लेकिन अगर हमें ऐसी वैदिक पद्धति को दोबारा से सुस्थापित समाज में करना है तो इसमें समय लगेगा। अब हमें कैसे योगदान करना है? प्रभुपाद की शिक्षाओं का प्रचार करना है। जितने भक्तों की संख्या में वृद्धि होगी, प्रभुपाद बोले हैं बाद में जाके हम अपना वैष्णव राजा बनाएंगे, और वैष्णव राजा बनाएंगे, वो वैष्णव राजा वर्णाश्रम की स्थापना किया करेगा। और व्यक्तिगत रूप से भक्त लोगों को भी इन सिद्धांतों का पालन करना चाहिए। जैसे हो सकता है बाह्य रूप से हम वर्णाश्रम का पालन नहीं कर पा रहे हैं, क्योंकि हम ऐसे समाज में रह रहे हैं जहां हमको जॉब करना पड़ रहा है, हम ऐसे समाज में रह रहे हैं जहां हमको शूद्रवत आचरण करना पड़ रहा है, लेकिन कम से कम अपनी चेतना में हमको वर्णाश्रम की स्थापना करनी चाहिए। कैसे? सरल जीवन, सादा जीवन जीना चाहिए, अपने जीवन में ईमानदार होना चाहिए। जो गृहस्थ का धर्म है, दान, तपस्या, सुबह उठ के भगवत नाम स्मरण, ये सब करना चाहिए। जैसे आज मैं देख रहा था, आप मंगला आरती में आए थे, हाँ, मो-, मोहित प्रभु भी आए थे, अंकित प्रभु आए थे, ये सब गृहस्थ धर्म है। तो इस तरह जब आचरण होगा, इस तरह समाज में भगवत भक्त बनेंगे, धीरे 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 जाके हम देखेंगे कि समाज में पुनः वर्णाश्रम की स्थापित हुआ है। तो उस तरह हमारा उद्देश्य है हम लोग अपनी भक्ति में सुस्थापित हों और प्रचार कार्य को आगे बढ़ाएं, जिससे धीरे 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 जा करके हम उस गंतव्य तक पुनः पहुंच सके। ठीक है, भक्तवत्सल प्रभु।
हरे कृष्णा प्रभु जी, धन्यवाद प्रणाम प्रभु जी। प्रभु जी मेरा क्वेश्चन था, अभी हमने बोला कि ज्यादा धन हो या कुल अच्छा हो, जो एजुकेशन अच्छी हो तो वो भक्ति में अच्छा रहता है, लेकिन कुंती महारानी की प्रार्थना में आता है ये चारों चीजें यदि होंगी।
मैंने मैंने ऐसा नहीं बोला, मैंने बोला कि ये सब पूर्व पूर्व अच्छे कर्मों से मिलता है।
हाँ जी।
तो अच्छे कर्मों से अच्छा कुल, अच्छा रूप, विद्या इत्यादि। कोई लोग जन्म से बड़े मेधावी होते हैं, एक बार सुन करके स्मरण हो जाता है। तो ये सारी चीजें पूर्व काल के पुण्य कर्मों से मिलती है। लेकिन इस जन्म में हम कितनी भक्ति कर रहे हैं, ये हमारे इस जन्म का निर्णय है। अब होता क्या है, ज्यादा सुंदर कोई होगा गर्ववान हो जाएगा, ज्यादा कोई शिक्षा प्राप्त कर लेगा गर्ववान हो जाएगा, वो सोचेगा हमें भक्तों की क्या जरूरत है, फिर वो भक्ति नहीं करेगा। ये समस्या है। लेकिन इसका विपरीत जो भगवत भक्त होते हैं उनके अंदर सारे गुण अपने आप ही आ जाते हैं। यशास्ति भक्तिर भगवती अकिंचना, सारे गुण सब देवताओं के सारे गुण सब भगवत अकिंचन भक्तों के अंदर सब कुछ आ जाते हैं। तो उन्हें पृथक रूप से सुंदर बनने की आवश्यकता नहीं, अपने आप वो सुंदर हो जाएंगे। उन्हें पृथक रूप से सम्मान की अपेक्षा नहीं, वो अपने आप पूरा संसार उनका सम्मान करेगा। उन्हें अलग रूप से विद्या अर्जन करने की आवश्यकता नहीं, भगवत कृपा से उनके अंदर सब ज्ञान स्फुरित हो जाएगा। तो इस प्रकार से पूर्व सिंचित कर्मों से लोगों को ये चार चीजें मिलती हैं, धन, ऐश्वर्य, श्रुति, श्रीवीर। लेकिन भगवत भक्त अगर अच्छे से भक्ति करें, उन्हें सब कुछ भगवान वैसे ही प्राप्त करा देते हैं। ठीक है,
Thank you.
Deepika माता जी।
हरे कृष्णा गुरु जी दंडवत प्रणाम। प्रभु जी हम तो इतने प्रचार तो हमसे नहीं होता पर कभी ट्राई भी करते प्रभु जी तो एक से दो एक बार या दो बार लोग आएंगे तीसरी बार फिर गायब ही हो जाते और प्रभुपाद की बुकों के लिए तो वो कभी होते ही नहीं है राजी उनको क्या समझ कैसे बता।
इसलिए प्रभुपाद ने तात्पर्य के अंत में लिखा है, आप प्रचार नहीं कर पाए कोई बात नहीं, सहयोग कीजिए। जो भक्त लोग प्रचार कर रहे हैं उनका सहयोग कीजिए। आपके पास एक घंटा है, आप बोलिए प्रभु जी मेरे पास एक घंटा है हफ्ते में, मैं एक घंटा दे सकती हूँ। आधा घंटा है, आधा घंटा दीजिए। पंद्रह मिनट है, पंद्रह मिनट दीजिए। जितना सहयोग कर सकते हैं सहयोग कीजिए। आपको भी वही फल मिलेगा जो लोग प्रचार में कर रहे हैं। देखो, जब आर्मी युद्ध में जाती है तो सभी लोग थोड़ी बंदूक लेकर के लड़ते हैं। कुछ लोग कम्युनिकेशंस में होते हैं, जो लोग आ, संचार देखते हैं, कुछ लोग कुकिंग में होते हैं, कुछ लोग मैकेनिक होते हैं कि मशीन टैंक इत्यादि खराब होंगे तो उनको रिपेयर करने की टीम होना चाहिए। कुछ लोग मेडिकल में होते हैं कि जो जख्मी सोल्जर्स आएंगे उनको हम लोग मदद करेंगे। उसी तरह ये प्रभुपाद की आर्मी है, ये प्रभुपाद की सेना है, इसमें हर तरह के भक्तों की आवश्यकता है। सभी प्रवचनकर्ता बन जाएंगे तो फिर रसोई कौन करेगा?
सभी को दरी कौन बिछाएगा, मृदंग कौन बजाएगा, कीर्तन कौन करेगा, सहयोग कौन करेगा? तो उस तरह से सहयोग करना भी प्रचार है। तो अगर हम डायरेक्ट प्रचार नहीं कर सकते हैं तो फिर हमको सहयोग करना, प्रचारकों का सहयोग करना चाहिए।
ठीक ठीक है।
ठीक है। बसंत प्रभु, अच्छा अनीता माता जी,
जी प्रभु जी मदर एट्टी सेवन ईयर्स है एट्टी एट कुछ बोलना चाह रही हैं आपको।
हरे कृष्ण।
हाँ, प्रभु जी हमेशा कृष्ण भावना भावित रहो।
हरे कृष्ण, धन्यवाद।
हरे हरे कृष्णा।
आप भी स्वस्थ रहिए।
हाँ,
सब भगवान की कृपा है प्रभु जी आपका आशीर्वाद है। मम्मी राघोगढ़ की है इसलिए बहुत खुश हो जाती है कि अरे आप गुना के हैं ना इसलिए।
अच्छा आप गुना के हैं?
हम लोग हम लोग हम लोग
हाँ बताया था ना मैंने।
हाँ।
राघोगढ़, राघोगढ़, गुना, नीमच, बड़ौदा इनके नहीं है, हम सब भगवत धाम के हैं।
जी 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 ये बहुत अच्छी बताया।
हम रोज सीख रहे हैं। ये चेतना दिमाग से निकालना चाहिए, ये शारीरिक चेतना छोड़ना है।
जी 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 जी। जी जी जी
अभी 88 वर्ष की आप हो गई हैं, शारीरिक चेतना छोड़ना है, कृष्ण स्मरण करना है।
जी जी।
अब एक ही चीज याद रहना चाहिए, मैं गोलोक वृंदावन की थी, मुझे गोलोक वृंदावन वापस जाना है, राघोगढ़ गुना सब छोड़ देना है।
हाँ सर।
ठीक है,
हाँ। नहीं वो बीस माला करती है डेली बस उन्होंने बोला कि अच्छा है प्रभु जी गुना के मैंने बताया था तो बहुत खुश हो जाती है।
हाँ, ये सब छोड़ना है, ये शारीरिक चेतना छोड़ना है, केवल कृष्ण को याद रखना है।
छोड़ना है अब छोड़ना ही है ना। जी जी।
ठीक।
हाँ। ठीक thank you very much Hare Krishna दंडवत प्रणाम प्रभु।
बसंत प्रभु,
हरे कृष्णा प्रभु जी, धन्यवाद प्रणाम। प्रभु जी, अ, श्री प्रभुपाद जी के जो लास्ट में बताया उससे तो बहुत उत्साह मिल रहा है, अ, लेकिन प्रभु जी ये है, मेरा दो प्रश्न है, अ, कि, अ, प्रभु जी हम, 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 हाँ, ये जो एक पिता हैं हम, तो एक पिता होने के नाते जो अभी हमारे बच्चे छोटे हैं तो हमें किस तरह से उसे प्रशिक्षित करना चाहिए अभी जो, अभी जो जिस एज में वो लोग हैं। और प्रभु जी मेरा दूसरा प्रश्न था कि ये कई जगह प्रभुपाद जी बोल रहे वर्णाश्रम धर्म और अपने
ठीक है, एक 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 करके चलते हैं। पिता का धर्म है अपने घर में ऐसा परिवेश सृष्टि करे जो भगवत भक्ति के अनुकूल हो।
जी।
ये पिता का धर्म है। ऐसा वातावरण घर में करे जो भक्ति के अनुकूल हो। अब उसमें क्या-क्या आएगा? आपको शारीरिक आवश्यकताओं के लिए जो कुछ जरूरी है वो रखना है, जिससे परिवार कभी भी कुपोषित ना रहे, परिवार की कोई भी जरूरत कमी ना हो। और साथ-साथ में भगवत भक्ति के लिए साधुजन घर पे आते रहें। आप सुबह उठ करके अपना हरिनाम का जप अच्छे से करें, भागवत का रोज पाठ करें। ये सब बच्चे जब बचपन से देखेंगे ना, वो संस्कार उनके अंदर जाएंगे। देखो, कई बार केवल बोलने से संस्कार नहीं जाते हैं। बेटा हमेशा सच बोलना, लेकिन जब फोन आएगा तो बोलना पापा घर पे नहीं है। हम खुद सिखाते हैं झूठ बोलना, हमारे आचरण से बच्चे सीखते हैं। हम बोलते हैं बेटा कभी किसी की निंदा मत करना, फिर पति पति पत्नी पति पत्नी मिलके परिवार के लोगों की निंदा करते हैं।
हम लोग बोलते हैं कि देखो भक्ति में बहुत रस है, लेकिन हम जब जप करते हैं तो मोबाइल चलाते हैं, हम जप करते करते सो जाते हैं। तो हमारा आचरण भक्त लोग, बच्चे लोग देखते हैं। इसलिए कई बार दुख दुख की बात है कि भक्त लोगों के बच्चे भक्त नहीं बनते हैं। क्यों नहीं बनते हैं पता है? क्योंकि हमारी भक्ति देख के उनका विश्वास उठ जाता है। अरे ऐसे भी भक्त लोग होते हैं क्या? ये तो घर में लड़ाई करते हैं, ये तो घर में दूसरों की निंदा करते हैं, ये तो अपना जप ठीक से नहीं करते हैं, ये तो भागवत रोज नहीं पढ़ते हैं, ये सुन के तो क्लास में बड़ी बड़ी बात आते हैं लेकिन घर में तो उसका आयोजन नहीं करते हैं। ये देख करके बच्चों का विश्वास भक्ति में उठ जाता है। इसलिए पिता का काम, जैसा मैं परमेश्वरी माता जी के प्रश्न में उनके साक्षात्कार में बता रहा था, पिता का काम एक तरह से गुरु का काम। गुरु को कैसे आदर्शवान रहना चाहिए, वैसे ही पिता को आदर्शवान रहना चाहिए कि हमारे सारी क्रिया को बच्चे देख रहे हैं, परिवार के बच्चे, परिवार के सभी सदस्य देख रहे हैं। तो सबसे पहला काम पिता का है ऐसा उदाहरण प्रस्तुत करे जिसका अनुसरण सब परिवार के लोग कर सके। ऐसा परिवेश घर में हो जिसके अनुसार भगवत भक्ति अनुकूल हो। जैसे आज एकादशी है, एकादशी के दिन शाम के समय आप आप पहल करिए कि चलो हम लोग साथ में बैठ के कीर्तन करते हैं। आप घर के मुखिया हैं, जे दिन गृहे भजन देखी गृहे ते गोलोक हो। तो ये परिवार के मुखिया का कार्यक्रम है। और फिर जब बच्चे बड़े होंगे और उसके बाद जब आप समझाएंगे तो वो आपकी शिक्षा को ग्रहण करेंगे, क्योंकि बचपन से आपके अंदर उन्होंने एक आदर्श पिता देखा है। अब जब बचपन से ही आपके अंदर कमियां देखेंगे तो फिर वो आपकी आध्यात्मिक शिक्षा को गंभीरता से नहीं लेंगे। तो इसलिए एक अच्छा भक्त बनना बहुत आवश्यक है। हमें जो लोग देख रहे हैं उनकी अपेक्षा है कि हमसे वो सीखें।
जी
ठीक है,
जी, thank you so much Prabhu ji. तो जी एक और था कि ये वर्णाश्रम धर्म का पालन करने का कई जगह ये चर्चाएं हो रही और अपने कर्तव्यों का पालन ये अभी, तो इस चीज को मैं थोड़ा और डिटेल में समझना चाहता हूँ कि जैसे हम जिस पोजीशन में हैं तो हमें कैसे इसको फॉलो करना।
जैसा मैंने बताया प्रफुल्ल प्रभु के प्रश्न में, हो सकता है वर्णाश्रम आज आप ठीक से पालन नहीं कर पाएंगे क्योंकि आप ऐसे समाज में रह रहे हैं जहां पर आपको जॉब पे जाना पड़ रहा है। यद्यपि आप शिक्षक जॉब कर रहे हैं लेकिन फिर वेतन लेते हैं, तो वेतन लेना मतलब शूद्र का काम हो गया। तो उस तरह आप कार्य वही करना पड़ेगा जिस समाज में आप रह रहे हैं। लेकिन हमारी चेतना की शुद्धि के लिए कम से कम वर्णाश्रम के दो अंग हम पालन कर सकते हैं। पहला अंग सादा जीवन उच्च विचार।
अपने जीवन को सरल कीजिए। अब इसका मतलब ये नहीं कि आप फोन यूज मत कीजिए, कार यूज मत कीजिए, घर में मत रहिए। सादा जीवन मतलब अपने जीवन को सरल बनाइए, कम से कम कॉम्प्लिकेटेड लाइफ रखिए, जिससे आपको समय मिले भगवत भक्ति करने का, पहला। और दूसरा, समसिद्धिम हरितोषणम, आप जो कुछ काम करते हैं कृष्ण अर्पण कर दीजिए। हे कृष्ण, मैं जॉब पे जा रहा हूं, आप इसको स्वीकार कीजिए। मैं ये बच्चों को पढ़ा रहा हूं, आप इस सेवा को स्वीकार कीजिए। ये चेतना हर गृहस्थ की होनी चाहिए। मैं जो कुछ कार्य कर रहा हूं, मेरी दुकान है, हे कृष्ण ये आपकी दुकान है, मेरा जॉब है, ये आपकी सेवा में कर रहा हूं।
जी।
हर तरह से घर में भोजन बन रहा है, हे कृष्ण आप पहले स्वीकार कीजिए। घर में कपड़े आ रहे हैं, भगवान के समक्ष रख दीजिए, भगवान पहले आप स्वीकार कीजिए। तो इस तरह भगवत चेतना अगर हमारी रहेगी तो हमारी क्रियाएं शुद्ध हो जाएंगी। कम से कम ये दो काम हम वर्णाश्रम के कर सकते हैं। उसके आगे फिर जब भक्तों की वृद्धि होगी, ठीक प्रकार से देवी वर्णाश्रम की स्थापना होगी, तो फिर वर्णाश्रम के हिसाब से ब्राह्मण, क्षत्रिय, वैश्य, शूद्र इत्यादि की स्थापना हो सकती है। लेकिन अभी वर्तमान स्थिति में ये किया जा सकता है।
जी। Thank you so much Prabhu ji. Hare Krishna.
Gauri Shankar Prabhu,
प्रभु जी दंडवत प्रणाम। प्रभु जी गीता जयंती के दिन मुझे जो सेवा का अवसर मिला था मुझे बहुत अच्छा लगा प्रभु जी। आज मेरे को बहुत खुशी हो रही है प्रभु जी।
बहुत धन्यवाद। इस ये प्रचार का जो सुयोग है, दूसरों तक ये कृष्ण भक्ति का जो शिक्षा को पहुंचाने का सुयोग है, ये बहुत बड़ा काम है। हो सकता है शुरू में हमको समझ में ना आए कि अरे प्रभु जी क्यों बोल रहे हैं दूसरों को बताओ, दूसरों को गीता पहुंचाओ, लेकिन जब वो भक्त बन जाते हैं और वो जब आपको बोलते हैं कि प्रभु जी आपने हमारा जीवन परिवर्तन कर दिया, तब समझ में आता है कि प्रचार की क्या महत्व है। तब समझ में आता है कि वास्तव में हमारे द्वारा भगवान ने क्या सेवा करा दी। इसलिए वास्तविक में अगर प्रसन्नचित रहना है, ये कृष्ण भक्ति को बहुत गंभीरता से अपनाना है। हमें क्या मिला है इसका अनुभव हम आज नहीं कर पा रहे हैं, लेकिन भविष्य में जरूर करेंगे। हरे कृष्णा। श्रील प्रभुपाद की जय, समवेत भक्त वृंद की जय।